अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम बात करेंगे अबाउट poynting vector. स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम poynting vector के डेफिनेशन देखेंगे, इसको इंट्रोडक्शन देखेंगे, बाद में हम इसको एक्सप्लेन भी करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम इसको इसके डेफिनेशन के साथ। The rate of flow of energy through unit area held perpendicular to the direction of propagation of electromagnetic wave is called Poynting vector. तो poynting vector, vector हमारे पास क्या होता है? बेसिकली ये हमारे पास rate of flow of energy होता है, किस में से? थ्रू यूनिट एरिया, यानी कि किसी भी यूनिट एरिया में से जो हमारे पास जो rate of flow of energy होता है, जिसको हम अ, एक electromagnetic wave की प्रोपिगेशन की डायरेक्शन के परपेंडिकुलर रखते हैं, तो उस rate of flow of energy को हम क्या नाम देते हैं? poynting vector का नाम देते हैं, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ से मज़ीद देखें, it is denoted by S, इसको जो है वो हम एस के साथ डोनेट करते हैं। Its direction is that of direction of propagation of wave, ठीक है। और इसकी जो डायरेक्शन है वो वही डायरेक्शन होती है जिस डायरेक्शन में जो वो electromagnetic wave propagate कर रही होती है, वही डायरेक्शन है poynting vector की भी डायरेक्शन होती है, ठीक है। मज़ीद देखें, its S I unit is W per omega per metre square, ठीक है। तो ये इसका जो है वो यूनिट होता है, ठीक है। आप इसको, अ, लिखेंगे साथ सेम एज it is. तो अब बात करते हैं हम इसकी एक्सप्लेनेशन की, ठीक है। तो एक्सप्लेनेशन में देखें यहाँ पे, when the electromagnetic wave spread in a region from the source, then, uh, जब हम किसी भी इलेक्ट्रिक, uh, electromagnetic wave को हम जो है वो किसी भी, uh, सोर्स के थ्रू किसी भी रीजन में जब हम उसको फैलाते हैं, उसको वहाँ पे स्प्रेड होती है वेव, फिर क्या होता है, then some energy is transferred from the source to this, this region as shown in figure. तो फिर उस सोर्स से उस रीजन के अंदर कुछ ना कुछ एनर्जी भी ट्रांसफ़र होती है, ठीक है, जैसा कि हमारे पास इस वेव, इस जो, जो है वो फिगर के अंदर दिखाया गया है। So the magnitude of Poynting vector S, uh, when d U energy passes through area d A in time interval d T is given by. तो उस poynting vector का जो मैग्नीट्यूड है, जब जो है वो कुछ ना कुछ एनर्जी जो है वो उस यूनिट एरिया में से जब पास आउट हुई, uh, टाइम डेल टी में, तो हमारे पास वो मैग्नीट्यूड उस poynting vector का कितना आता है, S is equal to D U over D A D T, ठीक है। तो इसको हम क्या देते हैं, क्वेश्चन नंबर वन का नाम दे देते हैं, ठीक है। मज़ीद यहाँ पे देखें, since the electromagnetic wave are the combination of electric field and magnetic field. अब जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जो कोई भी electromagnetic wave होती है वो बेसिकली हमारे पास जो है वो कम्बिनेशन होती है इलेक्ट्रिक फील्ड का और मैग्नेटिक फील्ड का। So the energy density mu of, uh, U of E M wave is given by, तो उस electromagnetic wave का जो हमारे पास जो एनर्जी डेंसिटी होती है वो हमारे पास किसके बराबर होती है, U is equal to mu, U E plus U M, ठीक है। ये आगे हमारे पास उसकी जो है वो एनर्जी। तो अब हम जानते हैं कि जो electromagnetic wave की जो हमारे पास जो एनर्जी होती है वो सॉरी जो इलेक्ट्रिक फील्ड के लिहाज से हमारे पास जो उसकी एनर्जी होती है वो हमारे पास होती है one over two epsilon naught E square. और इसी तरह से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक के लिहाज से जो है वो हमारे पास जो उसकी एनर्जी होती है वो किसके बराबर होती है, one over two B square B square over mu naught के बराबर होती है, ठीक है। इसको हम क्या देते हैं इक्वेशन नंबर टू। आगे देखें, since E F and M F are related as, अब हम जानते हैं कि जो मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड है वो आपस में रिलेट कैसे करती हैं, E is equal to C B, इस रिलेशन के थ्रू रिलेट करती हैं। और इसको हम ई ए का नाम दे देते हैं और यहाँ से अगर हमने बी की वैल्यू निकालनी हो तो सी को उधर जाके डिवाइड कर दिया और यहाँ से हमें किसकी वैल्यू मिल गई, बी की, और इसको हमने कह दिया इक्वेशन नंबर बी कह दी। अब देखें by using A and B in equation number two, अब देखिए हमने यहाँ से ई और बी की वैल्यू को पुट करना है इस इक्वेशन नंबर टू के, यहाँ पे बी की वैल्यू आएगी और यहाँ पे ए की वैल्यू आएगी, ठीक है। वहाँ पे जब हम उसकी वैल्यूज़ को रिप्लेस करेंगे तो हमारे पास कुछ ये वाली इक्वेशन बन जाएगी, ठीक है। अब इसकी जस्ट हमने सिंप्लीफिकेशन करनी है, ठीक है। अब क्या किया है यहाँ पे देखें, यहाँ पे हमारे पास जो है वो ये हमारे पास देखें one over two epsilon naught C B E वैसे सेम एज it is, और यहाँ पे देखें हमारे पास one over two E B over mu naught C, ये वैसे का वैसे अगर यहाँ से ये जो ये जो म्यू था इसको हमने किसके साथ रिप्लेस कर दिया, D U over D V के साथ हमने इसको रिप्लेस कर दिया, ठीक है। बाकी सारा कुछ सेम एज it is, इसको हम क्या देते हैं इक्वेशन नंबर थ्री का नाम दे देते हैं। आगे देखें, since the relation between mu naught and epsilon naught is given by, अब हम पिछले लेक्चर्स में भी एक दो हमने जगह पे ये रिलेशन यूज़ किया है कि जो हमारे पास जो one over mu naught epsilon naught होता है वो बराबर होता है सी स्क्वायर के, या फिर म्यू नाट एप्सिलॉन नाट बराबर होता है वन ओवर सी स्क्वायर के, ठीक है, यानी कि एक दूसरे के ये रेसिप्रोकल होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से जो है वो अगर हमने एप्सिलॉन नाट की वैल्यू निकालनी हो तो एप्सिलॉन नाट उधर जाएगा और एप्सिलॉन नाट की जगह पे सी स्क्वायर आ जाएगा, तो यहाँ से हमें किसकी वैल्यू मिल गई, एप्सिलॉन नाट की। अब हम क्या करेंगे, इसी को इक्वेशन नंबर थ्री में पुट कर देंगे, यानी कि इक्वेशन नंबर थ्री में ये हमारे पास एप्सिलॉन नाट आ रहा है, इसकी जगह आप इसकी ये वाली वैल्यू पुट कर देनी है, ठीक है। जब हम वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास ये वाली इक्वेशन आ जाएगी। अब देखें अब हम क्या करना है, अब जस्ट आगे हमारी जो है वो सिंप्लीफिकेशन है। अब देखें half E B over mu naught C, half E B over mu naught C, तो half plus half one complete हो जाएगा, तो ये हमारे पास आ गया one E B over mu naught C के बराबर आ गया, ठीक है। अब डी वी जो है वो इधर डिवाइड हो रहा है तो इसको उधर जाके हमने जो है वो मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। अब आप जानते हैं कि जो डी वी है वो बराबर होता है D A into D X के बराबर होता है, ठीक है। तो उसकी जगह पे हमने उसको रिप्लेस कर दिया। अब मज़ीद देखें यहाँ पे हमारे पास जो सी है वो अब सी बेसिकली यहाँ पे हमारे पास वेलोसिटी को रिप्रेजेंट कर रही है, तो वो बराबर होती है डिस्टेंस पर यूनिट टाइम, यानी कि D X over D T के। यहाँ से डी एक्स की वैल्यू निकालें तो वो हमारे पास आ जाती है सी डी टी, ठीक है। तो इस डी एक्स की जगह पे हमने क्या पुट कर देना है, अब सी डी टी हमने पुट कर दिया, यहाँ से सी के साथ सी को क्या कर दिया, कैंसिल आउट, तो पीछे हमारे पास क्या इक्वेशन रहेगी, D U is equal to E B over mu naught D A into D T, ये हमारे पास इसकी इक्वेशन आ गई, ठीक है। अब हमने क्या करना है, इन दोनों फैक्टर्स को जो है वो हमने यहाँ पे दूसरी साइड पर जाके डिवाइड कर देना है, पीछे हमारे पास ये वाली इक्वेशन बन गई। सो फ्रॉम वन, अब इक्वेशन नंबर वन में देखिए हमारा जो ये वाला जो फैक्टर था वो भला किसके बराबर था, इक्वेशन नंबर वन को हम देख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, सॉरी ये रही हमारे पास इक्वेशन नंबर वन। इसमें देखिए हमारे पास ये पूरा का पूरा जो फैक्टर था D U over D A into D T किसके बराबर था, एस के बराबर था, ठीक है। तो इसकी जगह पे हम इस इक्वेशन में भी इसको एस के साथ क्या कर दिया हमने, रिप्लेस कर दिया यहाँ पे देखिए, ठीक है। तो यानी कि ये जो फैक्टर था इसकी जगह पे हमने क्या पुट कर दिया है, एस पुट कर दिया। तो ये आ गया हमारे पास S equal to E B over mu naught. इसको हम क्या देते हैं equation number four. So hence this is the magnitude of Poynting vector S. तो ये हमारे पास जो है वो Poynting vector एस का मैग्नीट्यूड आ गया, यानी कि इसकी अगर हमने वैल्यू कैलकुलेट करनी हो तो हम ये वाला फार्मूला यूज़ करेंगे E B over mu naught, ठीक है। तो आगे मज़ीद इसको सिंप्लीफाई किया है, देखिए यहाँ पर, ठीक है। अगर हमारे पास जो है वो देखिए लिखा हुआ है S is equal to E B over mu naught one one, यानी कि अपनी तरफ से हमने लिखा है यहाँ पे, और वन की जगह पे हम साइन नाइन्टी लिख सकते हैं क्योंकि साइन नाइन्टी किसके बराबर होता है, वन के बराबर होता है, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे फॉर एनी एंगल थीटा, यानी कि किसी भी एंगल थीटा के लिए हमारे पास जो एस बराबर किसके होता है, E B sine theta over mu naught के बराबर होता है। और इसके अगर हम वेक्टर फॉर्म देखें तो उसमें हमारे पास one over epsilon naught into E cross B के बराबर आ जाएगा, ठीक है। तो ये था बेसिकली हमारे पास जो है वो Poynting vector का सारा कंसेप्ट। उम्मीद करता हूँ आपको आज का लेक्चर अच्छे से क्लियर हुआ होगा, जिसमें हमने Poynting vector की डेफिनेशन, साथ में उसकी एक्सप्लेनेशन और मैथमेटिकल कैलकुलेशन भी करी है। तो बस यही था हमारा आज का लेक्चर। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।